माघ शुक्ल सप्तमी को अचला सप्तमी, Rath Saptami, सूर्य सप्तमी, vidhan saptami, arogya saptami तथा चंद्रभागा सप्तमी के नाम से जाना जाता है। इतने अधिक और विविधता भरे नामों से यह स्वतः स्पष्ट होता है कि इस सप्तमी का कितना अधिक महत्व है। मान्यता यह भी है कि इसी दिन भगवान सूर्य नारायण का जन्म भी हुआ था। इस दिन भगवान सूर्य की आराधना से समस्त रोगों से मुक्ति तथा संतान की प्राप्ति होती है। इस दिन वाराणसी के lolark कुंड में स्नान की महिमा भी बतलाई गई है। वर्ष 2021 में बीमारी के कारण श्रद्धालुजन lolark कुंड स्नान नहीं कर पाए थे, उनके लिए यह सुनहरा अवसर हो सकता है। पुत्र प्राप्त्यर्थ इस दिन नदी सरोवर में अरुणोदय के समय स्नान का महत्व बतलाया गया है। आज की इस वीडियो में अचला सप्तमी के महत्व, कथा तथा स्नान दान विधि के साथ साथ होने वाले लाभ के विषय में समस्त जानकारियों के साथ मैं काशी वाराणसी से पंडित सतीश चंद्र पांडे Acharya Kashyap उपस्थित हूँ। यदि आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें तथा नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर सेट कर लें। हम इसी तरह की प्रामाणिक व्रत पर्व त्यौहार, ज्योतिष, वास्तु तथा ग्रह बाधा निवारण संबंधी वीडियो लाते रहते हैं। वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। आइए इस महत्वपूर्ण वीडियो का शुभारंभ करते हैं। सबसे पहले हम यह जानेंगे कि वर्ष 2022 में अचला सप्तमी अर्थात Rath Saptami कब पड़ रही है। माघ शुक्ल पक्ष दिनांक 8 फरवरी मंगलवार को अचला सप्तमी अर्थात Rath Saptami का व्रत किया जाएगा। नेत्र रोग, चर्म रोग, कुष्ठ रोग से निवृत्ति के लिए तथा संतान प्राप्ति के लिए इस दिन अरुणोदय के समय स्नान करके सूर्य भगवान के निमित्त व्रत करना चाहिए तथा विधि विधान से पूजा करके कथा का श्रवण करना चाहिए। इस दिन सूर्योदय से पहले उठकर नदी, तीर्थ, जलाशय में स्नान करना चाहिए। संतान के इच्छुक दंपतियों को इस दिन काशी वाराणसी में स्थित lolark कुंड में स्नान करने से भगवान सूर्य नारायण की कृपा से संतान लाभ होता है। इस कुंड में lolark षष्ठी के दिन स्नान का महात्म्य बतलाया जाता है। इस दिन यहाँ लाखों की संख्या में भीड़ होती रही है, परंतु बीमारी की वजह से लगातार दो वर्षों से यह कुंड स्नान के लिए lolark षष्ठी के दिन नहीं खुल पाया है। ऐसे में achala saptami के दिन यहाँ स्नान का लाभ प्राप्त करना चाहिए। वाराणसी से निकलने वाले पंचांग में इस दिन के लिए स्पष्ट लिखा है, षष्ठ्याम मेक भक्तम कुर्यात अरुणोदये सप्तम्याम स्नानम लोलार्के स्नानम। अर्थात षष्ठी को एकाहार करके सप्तमी को अरुणोदय के समय स्नान करे, lolark में स्नान करे।
इससे यह स्पष्ट हो जाता है कि इस दिन भी Lolark कुंड स्नान का विधान है। स्नान करके भगवान सूर्य नारायण को अर्घ अर्पित करना चाहिए। पितरों के निमित्त भी जलदान करना चाहिए। पूजा स्थान में रंगोली बनाकर, चौक बनाकर, मध्य में वेदी का निर्माण करके चतुर्मुख दीपक जलाना चाहिए। भगवान सूर्य नारायण की ताम्रमयी स्वर्णमयी प्रतिमा को कलश पर स्थापित करके लाल चंदन, लाल अक्षत, लाल पुष्प, लाल वस्त्र आदि से षोडशोपचार पूजा करनी चाहिए। गुड़ की बखीर, बेसन का लड्डू, हलवा आदि का नैवेद्य अर्पण करना चाहिए तथा भगवान सूर्य के मंत्र ओम घृणि सूर्याय नमः का जप करना चाहिए। गेहूं, केसर, घी, गुड़, स्वर्ण, तांबे के बर्तन, लाल कपड़ा का यथाशक्ति दान करना चाहिए। दिन भर व्रत रखकर सायंकाल सूर्योदय से पहले एक अन्न का मीठा भोजन करना चाहिए। नमक का इस दिन त्याग करना चाहिए। नदी में, कुंड में दीपदान, फलदान अवश्य करना चाहिए। आइए अब अचला सप्तमी से जुड़ी कुछ पौराणिक कथाओं के संबंध में जानते हैं। बोलिए सूर्य नारायण भगवान की जय। सूर्य सप्तमी की पौराणिक कथा के अनुसार भगवान श्री कृष्ण के पुत्र शाम्ब को अपने शारीरिक बल और सौष्ठव पर बहुत अधिक अभिमान हो गया था। शाम्ब ने अपने इसी अभिमान में आकर दुर्वासा ऋषि का अपमान कर दिया। शाम्ब की धृष्टता के कारण दुर्वासा ऋषि अत्यंत क्रोधित हो गए और क्रोध में आकर उन्होंने उसे कुष्ठ हो जाने का श्राप दे दिया। तब भगवान श्री कृष्ण ने अपने पुत्र शाम्ब से भगवान सूर्य नारायण की उपासना करने के लिए कहा। शाम्ब ने भगवान कृष्ण की आज्ञा मानकर सूर्य भगवान की आराधना करनी आरंभ कर दी, जिसके फलस्वरूप सूर्य नारायण भगवान की कृपा से उन्हें अपने कुष्ठ रोग से मुक्ति प्राप्त हो गई थी। इसके अलावा भी इससे जुड़ी एक अन्य कथा के अनुसार एक समय में एक राजा थे, उनके कोई संतान नहीं थी जो उत्तराधिकारी बन सके, उनके बाद उनके राजकाज को संभाल सके। वह प्रतिदिन ईश्वर से संतान प्राप्त की कामना करते रहते थे। भगवान की कृपा से उन्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई, परंतु कुछ समय के बाद राजा के उस पुत्र को रोग ने घेर लिया। बहुत उपचार करवाने के बाद भी वह ठीक नहीं हो पा रहा था, जिसके कारण राजा को अत्यंत चिंता होने लगी। तब किसी संत ने उस राजा से अचला सप्तमी व्रत करने को कहा। संत के कहे अनुसार राजा ने सूर्य सप्तमी का व्रत किया, जिसके प्रभाव से राजा का पुत्र जल्दी ही रोग मुक्त हो गया। जिसके बाद वह युवा होने पर अपने पिता के बाद उस राज्य का राज्यभार संभाला। एक अन्य कथा के अनुसार एक इंदुमती नाम की गणिका ने वशिष्ठ मुनि के पास जाकर अपनी मुक्ति पाने का उपाय पूछा। मुनि ने कहा, माघ मास की सप्तमी को अचला सप्तमी पड़ती है, उसका व्रत करो। गणिका ने मुनि के बताए हुए अनुसार व्रत किया। इससे मिले पुण्य से जब उसने अपने शरीर को त्यागा तब उसे इंद्र ने अप्सराओं की नायिका बना दिया। इतना अधिक महत्व इस अचला सप्तमी का है, इसलिए इस दिन हमें अपने धार्मिक आध्यात्मिक विकास के लिए कार्य करना चाहिए। बोलिए सूर्य नारायण भगवान की जय। आशा है वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी तरह की प्रामाणिक जानकारियों के लिए बने रहें हमारे साथ। नमस्कार, जय विश्वनाथ।